दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं डिस्प्ले पोर्ट की, यानी जो जहां से आप मॉनिटर कनेक्ट करते हैं, चाहे लैपटॉप के माध्यम से या फिर डेस्कटॉप के माध्यम से, तो वहां पर कई सारे पोर्ट आते हैं जो अब चेंज होते हुए जा रहे हैं बदलते समय के हिसाब से। पहले VGA आपको देखने को मिलता था, DVI भी देखने को मिलता है आपको आज के डेट में भी, ये मॉनिटर्स के अंदर भी आपको ये सपोर्ट देखने को मिलता है। HDMI का भी सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। HDMI बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रही है, अब डिस्प्ले पोर्ट आने लग गया है। तो ये HDMI DisplayPort में क्या अंतर है, VGA हम क्यों ना यूज करें, वो क्यों खत्म होता जा रहा है। अब HDMI ज्यादातर चल रही है, उसके बाद डिस्प्ले पोर्ट अब आने लगा है। कई सारे ग्राफिक कार्ड के अंदर HDMI को भी बंद करता हुआ जा रहा है, अब डिस्प्ले पोर्ट ही आने लगे हैं। तो इन सब में क्या डिफरेंसेस हैं हम डिटेल्स में समझेंगे। इसे समझने के लिए इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें, बहुत ही काम की वीडियो होने वाली है, क्योंकि जब आप मॉनिटर भी बाय करने जाते हैं तो उस वक्त भी आपको इसका ध्यान रखना होता है कि आपको क्या काम करना है, तो कौन सा पोर्ट सपोर्ट वाला मॉनिटर आपको लेना है। क्योंकि आज के डेट में जो जितने भी नए मॉनिटर आ रहे हैं, HDMI वाले भी आ रहे हैं, VGA वाले भी आ रहे हैं, VGA प्लस HDMI वाले आ रहे हैं, कुछ मॉनिटर्स VGA, HDMI और डिस्प्ले पोर्ट वाले भी आ रहे हैं, कुछ मॉनिटर HDMI और डिस्प्ले पोर्ट के साथ ही आ रहे हैं। तो इनमें क्या डिफरेंसेस होता है, हमें कौन सा मॉनिटर बाय करना चाहिए, या फिर हमें लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप बाय करते समय हमें कौन सा मदरबोर्ड बाय करना चाहिए या कौन सा लैपटॉप बाय करना चाहिए, फिर उसमें जो डिस्प्ले पोर्ट है वो है तो उसका क्या मतलब है, इन सब के बारे में हम समझ में आएगा। तो इसके लिए वीडियो को लाइक करें, ये वीडियो बहुत ही आपके काम की होने वाली है, और कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही वीडियो बन रही है, उसी हिसाब से वीडियो आपको मिलती रहेगी आपके कमेंट के जवाब में। आइए दोस्तों हम समझते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं VGA पोर्ट को, जो कि ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर रहा है, बहुत ज्यादा दिनों तक चलता रहा है। ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला पोर्ट है, जो कि हमें लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप के पीसी के अंदर जो है बहुत ही आसानी से देखने को मिल सकता है। लैपटॉप में तो अब बंद हो गया, थोड़े पुराने लैपटॉप के अंदर देखने को मिल सकता है। HDMI अब देखने को मिल सकता है। इस VGA पोर्ट को सबसे पहले उन्नीस सौ सत्तासी में IBM ने बनाया था, जो कि बहुत ही ज्यादा समय तक यानी अब तक इस्तेमाल किया जाता रहा है, लेकिन अब धीरे धीरे इसको डिसकंटिन्यू किया जा रहा है। नए आने वाले डिवाइसेस में बहुत ही कम देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसको जो है DVI और HDMI और डिस्प्ले पोर्ट के साथ जो है बदल दिया गया है। अब जो है इसके जगह पर ये सारे पोर्ट्स आ रहे हैं। VGA पोर्ट जो है आपको नीले कलर का देखने को मिल सकता है। इसके अंदर जो है 15 पिन होती है और यह एनालॉग सिग्नल को जो है सपोर्ट करता है, डिजिटल सिग्नल को सपोर्ट नहीं करता, सिर्फ ये एनालॉग सिग्नल को सपोर्ट करता है। कहने का मतलब यह है कि अगर आपको ये मॉनिटर से अगर आप कनेक्ट करते हैं और मॉनिटर के अंदर स्पीकर है तो VGA से जब कनेक्ट करेंगे तो साउंड उसके अंदर नहीं आएगा, आपको अलग से ऑडियो देना पड़ जाएगा।
लेकिन अगर डिजिटल सिग्नल होता है तो डिजिटल में सब कुछ होता है, आप वहां जाकर के अलग-अलग डिफाइन कर लेते हैं, डिटेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद हम उसको यूज कर लेते हैं। लेकिन VGA के साथ सिर्फ एनालॉग सिग्नल होता है, इसीलिए इसके वायर को बहुत अगर लंबा भी करते हैं तो भी सिग्नल में प्रॉब्लम आती है, तो भी क्वालिटी में डिस्टर्ब होता है, क्योंकि वो एनालॉग सिग्नल होता है। और डिजिटल सिग्नल को कितना भी दूर लेकर के जाएंगे उसमें परिवर्तन उतना नहीं आता है। अब हम बात करते हैं DVI के बारे में। तो DVI भी जो है आईबीएन द्वारा ही लॉन्च करने के बाद जो है इसको 15 साल बाद मार्केट में लाया गया। यह पहली बार 1999 में आया। जैसे कि इसके नाम से ही पता चलता है कि यह विजुअल यानी वीडियो सिग्नल को ही सपोर्ट करता है। तो यदि आप किसी डिवाइस को टीवी से कनेक्ट करते हैं तो ऑडियो के लिए आपको जो है अलग से मोनो केबल लगा करके लेकर के जाना पड़ेगा, यानी कि ये सिर्फ डिजिटल वीडियो सिग्नल को लेकर के जाएगा। डिजिटल होने के बाद ही वीडियो सिग्नल को लेकर के जाएगा, ऑडियो को लेकर के नहीं जाएगा। तो ऑडियो के लिए आपको एक अलग से वायर लेकर के जाना होगा टेलीविजन में, तभी जाकर के आपको आवाज आएगी, या फिर आपके मॉनिटर में अलग से ही आपको ऑडियो लेकर के जाना पड़ेगा, तभी आपको आवाज देखने को मिलेगी। और यही फीचर इसको VGA से अलग बनाता है, क्योंकि VGA जो है एनालॉग सिग्नल को सपोर्ट करता है और DVI जो है डिजिटल सिग्नल को सपोर्ट करता है। DVI के तीन प्रकार होते हैं, DVI I, DVI D और DVI A। इस पोर्ट का यूज जो है अब धीरे-धीरे कम होने लगा है, लोग इसको यूज भी नहीं करते हैं उतना, इसीलिए हम उस पर इतना बात नहीं करेंगे, जो यूज हो रहा है उस पर हम बात कर रहे हैं। तो आज के रेट में नए में HDMI और डिस्प्ले पोर्ट आ रहा है, जिसके बारे में हम डिटेल्स में समझ लेते हैं। तो पहले हम HDMI को समझते हैं, जो कि आज के रेट में हम लोग सबसे ज्यादा यूज करते हैं। तो अगर हम इसको यूज कर रहे हैं और ये अच्छा चल रहा है तो हमें डिस्प्ले पोर्ट की क्या जरूरत पड़ रही है ये भी आपको समझ में आएगा, बस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। इस कनेक्टर का सबसे बड़ा फायदा यही है कि इसमें हम ऑडियो और वीडियो दोनों को जो है एक साथ ट्रांसफर कर सकते हैं और यह हमें तीन अलग-अलग प्रकार के देखने को मिलते हैं। इसके अंदर HDMI A जो कि बड़े-बड़े LED TV आदि में देखने को आपको मिल सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है HDMI C, जिसको जो है आप मिनी HDMI भी कह सकते हैं। यह हमें टैबलेट या फिर लैपटॉप के अंदर जो है आपको देखने को मिल सकता है। और तीसरे नंबर पर जो है HDMI D, जिसे माइक्रो HDMI कहा जाता है, यह हमें लेटेस्ट मोबाइल या फिर लेटेस्ट जो बहुत ही ज्यादा स्लिम लैपटॉप आ रहे हैं उसके अंदर देखने को मिल सकता है और यह हमें आसानी से मार्केट में मिल भी जाता है। इसका इस्तेमाल हम अपने डिवाइसेस के डिस्प्ले को बड़ी स्क्रीन पर ले जाने के लिए कर सकते हैं या फिर डेस्कटॉप से मॉनिटर को जोड़ने के लिए हम इसको यूज करते हैं। आज के टाइम में हम जो HDMI का करंट वर्जन यूज कर रहे हैं वह डाटा को 10 Gbps की जो है स्पीड हमें प्रोवाइड कराता है और वहीं पर HDMI 2 से हम लगभग 18 Gbps जो है स्पीड का डाटा ट्रांसफर कर सकते हैं। इसके अंदर अलग-अलग वेरिएंट आते हैं और यह आज के डेट में सबसे ज्यादा चलने वाला पोर्ट है। इस पोर्ट के माध्यम से आप 4K तक की वीडियो को देख सकते हैं या फिर उसकी प्रोसेसिंग कर सकते हैं, यानी जो भी मॉनिटर से आप अटैच कर रहे हैं वहां पर 4K तक के डाटा को, 4K तक की वीडियो क्वालिटी को, रेजुलेशन को आप जो है इजीली इस पर जो है आप मॉनिटर कर सकते हैं और उस पर आप काम कर सकते हैं। लेकिन अब बात आती है डिस्प्ले पोर्ट, वो क्या है?
तो यह पोर्ट भी HDMI से ही बिल्कुल मिलता जुलता ही है, बस उससे थोड़ा सा बड़ा देखने को आपको नजर आएगा, क्योंकि इसमें भी हम ऑडियो और वीडियो दोनों को ही ट्रांसफर कर सकते हैं। और यह डिस्प्ले पोर्ट भी डिजिटल सिग्नल को सपोर्ट करता है और यह भी अलग-अलग वर्जन में आता है। जैसे डिस्प्ले पोर्ट का पहला जो वर्जन है वो डिस्प्ले पोर्ट 1.2 है, जो ज्यादा से ज्यादा 17.2 Gbps की स्पीड से डाटा ट्रांसफर कर सकता है और 60 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट ही इस पर मिल पाता है। ये अब धीरे-धीरे डिसकंटिन्यू हो रहा है। इससे ऊपर जो है 1.4 जो कि आज भी चल रहा है, जो कि ज्यादा से ज्यादा 25.92 Gbps की स्पीड से जो है डाटा ट्रांसफर कर सकता है और 98 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट इसके अंदर मिल पाता है और 4K 8 तक की वीडियो को जो है ये सपोर्ट कर पाता है। इसलिए आज के रेट में भी ये चल रहा है। लेकिन आज के रेट में जो नए जितने भी सारे डिवाइसेस आ रहे हैं उसके अंदर डिस्प्ले 2.0 पोर्ट आ रहा है, जो कि बहुत ही हाई स्पीड डाटा को ट्रांसफर कर सकता है। ये जो है 77.37 Gbps की स्पीड को जो है डाटा ट्रांसफर कर सकता है और 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट तक जो है आप इसके अंदर ले सकते हैं। 4K 8 के वीडियो के साथ में जो है आप इसमें गेमिंग भी कर सकते हैं, वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हैं। आज के जितने भी लेटेस्ट आ रहे हैं उसके अंदर डिस्प्ले पोर्ट 2.0 ही मिल रहा है, जो कि हाई रिफ्रेश रेट पर गेमिंग वगैरह आपको प्ले करना है, गेमिंग खेलना है, उसके लिए ये पोर्ट आपको यूज करना होगा, तभी जाकर के 8K या फिर 4K हाई रिफ्रेश रेट आपको मिल पाएगा और उस पर जो है आप इंजॉय कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा कि HDMI या फिर डिस्प्ले पोर्ट में क्या डिफरेंसेस है। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। आपके कमेंट के आधार पर ही वीडियो बन रही है, कमेंट करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो को देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।